हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. एक सवाल बहुत सारे छात्र पूछ रहे हैं कि हमारा Subject Combination तीनों साल तक नहीं बन रहा है, क्या हम आवेदन कर सकते हैं? हमने दो साल तक तो पढ़ा है वो विषय, लेकिन हमने तीसरे साल जाते जाते उस विषय को छोड़ दिया था। बात करेंगे दोस्तों इसी टॉपिक पर और एग्जाम्पल के साथ मैं आपको सारी चीज़ें यहाँ पर क्लियर करूँगा। और इस वीडियो को देखने के बाद Subject Combination को लेकर ये वाला डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक और ज़रूरी सूचना। Best book for TGT PGT आ गई है दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं चक्षु प्रकाशन की TGT PGT Hindi, कला, गणित, इसी के साथ साथ English, सामाजिक विज्ञान और विज्ञान की बुक्स अवेलेबल हो गई हैं। ये बुक्स हैं सॉल्व पेपर और प्रैक्टिस सेट की। तो जल्दी से जल्दी आप ये किताबें खरीद लीजिए, नज़दीकी स्टोर्स पर ये बुक्स अवेलेबल हो चुकी हैं, जल्द ही ये आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा। TGT PGT के एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए सॉल्व पेपर और प्रैक्टिस सेट लगाना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है और अब तक के पूछे गए सभी प्रश्नों का समावेश इन बुक्स में कर दिया गया है। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए आप अपनी तैयारी TGT PGT के लिए स्टार्ट कर दीजिए। तो काफ़ी सारे छात्र ये कमेंट कर रहे हैं कि Final Year में क्या हमारा वो सब्जेक्ट होना चाहिए जिससे हम आवेदन कर रहे हैं और कॉम्बिनेशन क्या तीनों साल का देखा जाता है। नोटिफिकेशन में दोस्तों आप देख सकते हैं, किसी भी विषय की मैं बात करूं, कहीं भी ये नहीं है कि तीनों साल तक आपने वो विषय पढ़ा हो, चाहे वो गणित हो, गृह विज्ञान हो या जो भी यहाँ पर विषय हो। चलिए बात करते हैं एग्जाम्पल के साथ और मैं कुछ विषयों का एग्जाम्पल लेकर आपको समझाऊंगा ताकि आपका कन्फ्यूज़न दूर हो जाए। बात करेंगे सबसे पहले हम लोग Science विषय की। Science की एलिजिबिलिटी ये है कि भौतिक और रसायन यानी फिजिक्स और केमिस्ट्री आपने अपने बीएससी में पढ़ा हो। अब यहाँ पर ये नहीं लिखा गया कि तीनों साल पढ़ा हो, तो ये ज़रूरी नहीं है कि आपने तीनों साल फिजिक्स और केमिस्ट्री पढ़ा ही हो। जैसे कि मान लेते हैं आपने बीएससी के फर्स्ट ईयर में फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स तीनों विषय पढ़े, उसके बाद सेकेंड ईयर में भी आपने ये तीनों पढ़े फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, लेकिन तीसरे साल क्या हुआ कि आपने फिजिक्स को छोड़ दिया, आपने पढ़ा केमिस्ट्री और मैथ्स। अब यहाँ पर ये सवाल है कि क्या ऐसा छात्र Science से आवेदन कर सकता है, क्योंकि Final Year में उन्होंने फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों नहीं पढ़ा है। तो आप आवेदन कर सकते हैं, आपने दो सालों तक फिजिक्स केमिस्ट्री फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ा है तो आप एलिजिबल हैं। साथ ही साथ ऐसे छात्र Mathematics के लिए भी एलिजिबल हैं क्योंकि उन्होंने अपने बीएससी में मैथ्स भी पढ़ा है। क्योंकि मैथ की एलिजिबिलिटी अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बीए अथवा बीएससी में गणित, तो यदि आपने बीएससी में मैथ्स पढ़ा है, दो ही साल तक पढ़ा है, तो भी आप गणित से आवेदन कर सकते हैं और बीए वाले छात्र भी आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने गणित पढ़ा है। तो कई लोगों से बातचीत करने के बाद और डिस्कशन करने के बाद फाइनल निष्कर्ष यही निकला है कि आप आवेदन कर सकते हैं और आप आवेदन ज़रूर करिएगा। और मोस्ट प्रोबेबल गणित और विज्ञान की परीक्षाएं अलग-अलग डेट्स में होती हैं, तो आप दोनों परीक्षाएं भी दे सकते हैं। टीजीटी की परीक्षा दो दिनों में होती है, ऐसे ही पीजीटी की परीक्षा भी दो दिनों में होती है, तो आप मैक्सिमम दो पेपर दे सकते हैं टीजीटी का और दो मैक्सिमम पेपर आप दे सकते हैं पीजीटी का भी। तो ये आप समझ सकते हैं। चलिए एक और विषय का हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं, सामाजिक विज्ञान का। सामाजिक विज्ञान की एलिजिबिलिटी आप जानते ही होंगे, ये चार विषय हैं, इनमें से कोई भी दो विषय यदि आपने अपने बीए में पढ़ा है, जिसमें इतिहास है, राजनीति शास्त्र है, भूगोल है, अर्थशास्त्र है, इन चार में से कोई भी दो विषय यदि आपने अपने बीए में पढ़ा है तो आप सामाजिक विज्ञान यानी Social Science के लिए एलिजिबल हैं। अब यहाँ पर भी हम लोग लेते हैं एग्जाम्पल बीए का। बीए में मान लेते हैं कि आपने पढ़ा पहले साल Hindi और पढ़ा आपने इकोनॉमिक्स और पढ़ा आपने हिस्ट्री, ठीक है। सेकेंड ईयर में भी आपने Hindi पढ़ा और इकोनॉमिक्स पढ़ा और हिस्ट्री पढ़ा। अब थर्ड ईयर में क्या होता है कि आपने इकोनॉमिक्स को छोड़ दिया, Hindi और आपने पढ़ा हिस्ट्री, ठीक है, Hindi और इतिहास। तो क्या ऐसे छात्र सामाजिक विज्ञान के लिए एलिजिबल हैं? क्योंकि सामाजिक विज्ञान के लिए ये जो चार विषय थे, इतिहास, राजनीति शास्त्र, भूगोल और अर्थशास्त्र, इसमें से दो विषय तो आपको पढ़ना चाहिए। तो क्या ये दोनों विषय हमारे Final Year में भी होने चाहिए? क्योंकि Final Year में तो हमने Hindi और इतिहास पढ़ा है, इकोनॉमिक्स हमने पहले छोड़ दिया था। तो दोस्तों ऐसे छात्र सामाजिक विज्ञान से एलिजिबल हैं क्योंकि आपका जो Subject Combination है वो दो सालों तक बन रहा है। और ऐसे छात्र Hindi से भी आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि जो Hindi की एलिजिबिलिटी है इसमें आप देख सकते हैं बीए में यदि आपने Hindi पढ़ा है और इंटर में आपने Sanskrit पढ़ा है तो फिर आप Hindi टीजीटी से भी आवेदन कर सकते हैं। तो ये एलिजिबिलिटी यदि आपके पास है तो आप Hindi से भी आवेदन कर सकते हैं और सामाजिक विज्ञान और Hindi का भी पेपर अलग-अलग दिन में ही कराया जाता है। और Hindi की दूसरी एलिजिबिलिटी है कि आपने बीए में Hindi और Sanskrit दोनों पढ़ा हो, तब आपका इंटरमीडिएट में Sanskrit की अनिवार्यता समाप्त हो जाती है। तो ये वाला कंडीशन है, तो भी आप टीजीटी Hindi से आवेदन कर सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि यदि आपने अपने बीए में Hindi पढ़ा है और Sanskrit नहीं पढ़ा है और आपने इंटर में भी Sanskrit नहीं पढ़ा है, एकल विषय से बाद में भी Sanskrit नहीं किया है, तो आप टीजीटी Hindi के लिए एलिजिबल नहीं हैं।
और जिनका एकल विषय से इंटर में कोई सब्जेक्ट था और उसका रिज़ल्ट अभी हाल ही में आया है तो आप आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि आपका Subject Combination अब बन गया है। फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है उस डेट के पहले एकल विषय का रिज़ल्ट यदि आपका आ जाता है, चाहे वो इंटर हो या ग्रेजुएशन हो, तो आप आवेदन कर सकते हैं। और यदि आपकी मार्कशीट नहीं आई है, जो कि नहीं आई ही होगी, तो आप प्राप्तांक पूर्णांक लिखिए ग्रेजुएशन वाले सेक्शन में और मार्कशीट नंबर में आप एन ए लिख दीजिएगा, नॉट एप्लीकेबल, क्योंकि आपके पास है नहीं। और हाई स्कूल इंटर में तो वैसे भी मार्कशीट नंबर और इशू डेट वगैरह नहीं मांगता है, वहाँ पर सिर्फ प्राप्तांक और पूर्णांक ही मांगता है। और प्राप्तांक पूर्णांक तो आपके पास होना ही होना चाहिए, क्योंकि आपका रिज़ल्ट आ गया है और रिज़ल्ट आना भी चाहिए, क्योंकि अपीयरिंग अलाउ नहीं होता है। तो ये कुछ कॉमन डाउट थे आप लोगों को और मैंने यहाँ पर पूरी कोशिश की है आपके डाउट को दूर करने की। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। इसके अलावा आपके कोई और सवाल हो तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आपके सवाल का जवाब बहुत ही जल्दी दिया जाएगा। इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ जुड़े रहिए। यदि आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो अभी कभी कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कॉमेंट में दिया गया है। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए। Thanks for watching.